6 जुलाई आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के पहला दिन स्वास्तिक वाला उपाय जरूर करें। नमस्कार सभी भक्तजनों का, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आने वाले 6 जुलाई से गुप्त नवरात्र प्रारंभ होने जा रहा है। गुप्त नवरात्र के 9 दिनों का अपना ही अलग महत्व है और आपके पास इन 9 दिनों में सही समय है अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति करने का। अगर आपके जीवन में भी गरीबी छाई है, हमेशा जीवन बहुत दुख और दर्द से भरा रहता है, काफी सारे उपायों को करने के बाद भी आपकी मनोकामनाएं पूरी ही नहीं हो रहा है, तो दोस्तों यही वो समय है। अगर आपने गुरुजी बताया हुआ 5 स्वास्तिक का ये उपाय 6 जुलाई आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के पहला दिन कर लिया तो यकीन मानिए आपकी सारी मनोकामनाएं हाथों हाथ पूरी होगी। आपने इससे पहले भी आप अपने घर में पूजा पाठ के दौरान स्वास्तिक के निशान जरूर बनाए होंगे, लेकिन बहुत से लोगों को ये बात पता नहीं होगा कि स्वास्तिक का निशान अगर किसी खास दिन कुछ खास जगहों पर बनाएं तो आपके जीवन में मौजूद हर परेशानी दूर हो जाती है। वो करोड़ों में नहीं अरबों में खेलने लगता है। चलिए बिना समय गवाए जान लेते हैं उस गुप्त उपाय के बारे में आगे इस वीडियो में। गुरुजी कहते हैं कि जो लोग दुकानदारी या कोई बड़ा व्यापार करते हैं उन्हें अपने बही खातों को शुरू करने से पहले हल्दी कुमकुम से पवित्र स्वास्तिक बनाकर नित्य उसकी पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से आपके कामकाज में लगातार आपको बड़ा लाभ होगा, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म शास्त्रों में प्राचीन काल से ही स्वास्तिक सुख, शांति, समृद्धि और संपन्नता का प्रतीक माना गया है। किसी भी धार्मिक या मांगलिक अनुष्ठान करने से पहले स्वास्तिक बनाया जाता है। दोस्तों, आपके घर में अगर हमेशा पैसों की कमी रहती है, मां लक्ष्मी आपसे मानो रूठ सी गई होना तो, तो चिंता की बात नहीं। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन फिर से होने लगे तो आप लाल चंदन की लकड़ी को घिसकर उसके पाउडर में थोड़ा सा गंगाजल मिलाकर बना लें और गुप्त नवरात्र के पहले दिन दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर के दोनों पल्लों में एक एक स्वास्तिक दें और फिर ऊपर आपको थोड़े से चावल चिपका दें। फिर मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए अपने घर की दुकान की और जहां भी पैसों को रखते हैं वह उसी लाल चंदन से एक स्वास्तिक बना दें। इस उपाय को करने से घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं रहती, घर में मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। इसके अलावा आप साबुत हल्दी की एक गांठ लें और उसे किसी पत्थर पर घिसकर पेस्ट बनाकर उससे आप अपने घर के मंदिर में एक स्वास्तिक बनाएं और एक शुद्ध देसी घी का दीपक जला दें। उसके बाद सांसे मुख्य काम मां लक्ष्मी की तस्वीर के सामने बैठकर मां ओम श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। यकीन मनाइए इस उपाय को करने के बाद आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। शास्त्रों के अनुसार चतुर्मुखी ब्रह्मा जी से स्वास्तिक का संबंध जोड़कर बताया गया है और स्वास्तिक की चार भुजाएं चारों वेद का प्रतिनिधित्व करती हैं। कुछ विद्वान शास्त्रों के अनुसार स्वास्तिक की चार भुजाओं को श्री हरि विष्णु के चार हाथ मानते हैं। उनके अनुसार विष्णु भगवान स्वास्तिक आकृति में चार भुजाओं से चारों दिशाओं का पालन करते हैं तथा स्वास्तिक के मध्य के बिंदु को विष्णु भगवान का नाभि कमल ब्रह्मा का स्थान माना गया है।
स्वास्तिक को एक प्रमुख पवित्र मांगलिक चिन्ह के अतिरिक्त वेदों, देवी शिव शक्ति, गणपति, विष्णु एवं श्री के प्रतीक रूप में मान्यता प्राप्त है। इसलिए अगर आपके घर में बहुत ज्यादा गरीबी छाई है, घर में हमेशा क्लेश रहता है, धन की कमी की वजह से परिवार के सदस्य आपस में रोज रोज लड़ाई झगड़ा करते हैं, लाख प्रयास के बाद भी, लाख पूजा पाठ करने के बाद भी मां लक्ष्मी आपके घर में वास नहीं करती हैं, तो आप बताए गए स्वास्तिक के उपाय अगर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ सही जानकारी के साथ करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में पॉजिटिव चेंज आने लगेगा। मां लक्ष्मी आपके घर में आगमन करेंगी और आपके ऊपर कृपा बरसाएंगी। हल्दी या फिर सिंदूर से स्वास्तिक बनाना बेहद शुभ माना जाता है, लेकिन स्वास्तिक बनाते समय दिशा का ध्यान रखना भी बेहद जरूरी है। इसलिए स्वास्तिक जब भी बनाए तो आप अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा का ध्यान रखकर बनाएं। उसके अलावा आप स्वास्तिक का चिन्ह पूजा घर में बनाएं। ऐसा करने से आपको वास्तु दोष से संबंधित समस्याओं से भी छुटकारा मिलेगा। आप अगर अपनी मनोकामनाओं को पूरा करना चाहते हैं तो स्वास्तिक का ये उपाय करें। अपने देवस्थान पर स्वास्तिक बनाएं और उसके ऊपर शुद्ध घी का दीपक जलाकर रख दें। इसका चमत्कारी असर होगा और आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। साथ ही आप अगर अपने बिजनेस, नौकरी या किसी भी कार्य में कामयाबी पाना चाहते हैं तो इसके लिए आप किसी भी गुरुवार को अपने घर के ईशान कोण को गंगाजल से शुद्ध कर लें और वहां सूखी हल्दी से स्वास्तिक बनाएं और उसकी पंचोपचार पूजा करें। इसके बाद वहां आधा तोला गुड़ का भोग लगाएं। ऐसा आप लगातार 7 गुरुवार करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। वहीं आप अपनी वर्कप्लेस पर उत्तर दिशा में हल्दी का स्वास्तिक बनाएं तो बहुत ही शुभ होता है। अपने घर में या अपने व्यापार या किसी भी कार्य क्षेत्र में आप अगर स्वास्तिक के ये उपाय पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में चल रही धन संबंधित तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। 6 जुलाई आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के पहला दिन स्वास्तिक वाला उपाय जरूर करें। नमस्कार सभी भक्तजनों का, जैसा कि आप सभी जानते हैं आने वाले 6 जुलाई से गुप्त नवरात्र प्रारंभ होने जा रहा है। गुप्त नवरात्र के 9 दिनों का अपना ही अलग महत्व है और आपके पास इन 9 दिनों में सही समय है अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति करने का। अगर आपके जीवन में भी गरीबी छाई है, हमेशा जीवन बहुत दुख और दर्द से भरा रहता है, काफी सारे उपायों को करने के बाद भी आपकी मनोकामनाएं पूरी ही नहीं हो रहा है, तो दोस्तों यही वो समय है। अगर आपने गुरुजी बताया हुआ 5 स्वास्तिक का ये उपाय 6 जुलाई आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के पहला दिन कर लिया तो यकीन मानिए आपकी सारी मनोकामनाएं हाथों हाथ पूरी होगी। आपने इससे पहले भी आप अपने घर में पूजा पाठ के दौरान स्वास्तिक के निशान जरूर बनाए होंगे, लेकिन बहुत से लोगों को ये बात पता नहीं होगा कि स्वास्तिक का निशान अगर किसी खास दिन कुछ खास जगहों पर बनाएं तो आपके जीवन में मौजूद हर परेशानी दूर हो जाती है। वो करोड़ों में नहीं अरबों में खेलने लगता है। चलिए बिना समय गवाए जान लेते हैं उस गुप्त उपाय के बारे में आगे इस वीडियो में।
गुरुजी कहते हैं कि जो लोग दुकानदारी या कोई बड़ा व्यापार करते हैं उन्हें अपने बही खातों को शुरू करने से पहले हल्दी कुमकुम से पवित्र स्वास्तिक बनाकर नित्य उसकी पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से आपके कामकाज में लगातार आपको बड़ा लाभ होगा, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म शास्त्रों में प्राचीन काल से ही स्वास्तिक सुख, शांति, समृद्धि और संपन्नता का प्रतीक माना गया है। किसी भी धार्मिक या मांगलिक अनुष्ठान करने से पहले स्वास्तिक बनाया जाता है। दोस्तों, आपके घर में अगर हमेशा पैसों की कमी रहती है, माँ लक्ष्मी आपसे मानो रूठ सी गई होना तो तो चिंता की बात नहीं। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन फिर से होने लगे तो आप लाल चंदन की लकड़ी को घिसकर उसके पाउडर में थोड़ा सा गंगाजल मिलाकर बना लें और गुप्त नवरात्र के पहले दिन दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर के दोनों पल्लों में एक एक स्वास्तिक दें और फिर ऊपर आपको थोड़े से चावल चिपका दें। फिर मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए अपने घर की दुकान की और जहां भी पैसों को रखते हैं वह उसी लाल चंदन से एक स्वास्तिक बना दें। इस उपाय को करने से घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं रहती, घर में मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। इसके अलावा आप साबुत हल्दी की एक गांठ लें और उसे किसी पत्थर पर घिसकर पेस्ट बनाकर उससे आप अपने घर के मंदिर में एक स्वास्तिक बनाएं और एक शुद्ध देसी घी का दीपक जला दें। उसके बाद सांसे मुख्य काम मां लक्ष्मी की तस्वीर के सामने बैठकर मां ओम श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। यकीन मनाइए, इस उपाय को करने के बाद आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। शास्त्रों के अनुसार चतुर्मुखी ब्रह्मा जी से स्वास्तिक का संबंध जोड़कर बताया गया है और स्वास्तिक की चार भुजाएं चारों वेद का प्रतिनिधित्व करती हैं। कुछ विद्वान शास्त्रों के अनुसार स्वास्तिक की चार भुजाओं को श्री हरि विष्णु के चार हाथ मानते हैं। उनके अनुसार विष्णु भगवान स्वास्तिक आकृति में चार भुजाओं से चारों दिशाओं का पालन करते हैं तथा स्वास्तिक के मध्य के बिंदु को विष्णु भगवान का नाभि कमल ब्रह्मा का स्थान माना गया है। स्वास्तिक को एक प्रमुख पवित्र मांगलिक चिन्ह के अतिरिक्त वेदों, देवी शिव शक्ति, गणपति, विष्णु एवं श्री के प्रतीक रूप में मान्यता प्राप्त है। इसलिए अगर आपके घर में बहुत ज्यादा गरीबी छाई है, घर में हमेशा क्लेश रहता है, धन की कमी की वजह से परिवार के सदस्य आपस में रोज रोज लड़ाई झगड़ा करते हैं, लाख प्रयास के बाद भी, लाख पूजा पाठ करने के बाद भी मां लक्ष्मी आपके घर में वास नहीं करती हैं, तो आप बताए गए स्वास्तिक के उपाय अगर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ सही जानकारी के साथ करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में पॉजिटिव चेंज आने लगेगा। मां लक्ष्मी आपके घर में आगमन करेंगी और आपके ऊपर कृपा बरसाएंगी। हल्दी या फिर सिंदूर से स्वास्तिक बनाना बेहद शुभ माना जाता है, लेकिन स्वास्तिक बनाते समय दिशा का ध्यान रखना भी बेहद जरूरी है।
इसलिए स्वास्तिक जब भी बनाए तो आप अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा का ध्यान रखकर बनाएं। उसके अलावा आप स्वास्तिक का चिन्ह पूजा घर में बनाएं। ऐसा करने से आपको वास्तु दोष से संबंधित समस्याओं से भी छुटकारा मिलेगा। आप अगर अपनी मनोकामनाओं को पूरा करना चाहते हैं तो स्वास्तिक का ये उपाय करें। अपने देवस्थान पर स्वास्तिक बनाएं और उसके ऊपर शुद्ध घी का दीपक जलाकर रख दें। इसका चमत्कारी असर होगा और आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। साथ ही आप अगर अपने बिजनेस, नौकरी या किसी भी कार्य में कामयाबी पाना चाहते हैं तो इसके लिए आप किसी भी गुरुवार को अपने घर के ईशान कोण को गंगाजल से शुद्ध कर लें और वहां सूखी हल्दी से स्वास्तिक बनाएं और उसकी पंचोपचार पूजा करें। इसके बाद वहां आधा तोला गुड़ का भोग लगाएं। ऐसा आप लगातार 7 गुरुवार करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। वहीं आप अपनी वर्कप्लेस पर उत्तर दिशा में हल्दी का स्वास्तिक बनाएं तो बहुत ही शुभ होता है। अपने घर में या अपने व्यापार या किसी भी कार्य क्षेत्र में आप अगर स्वास्तिक के ये उपाय पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में चल रही धन संबंधित तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। 6 जुलाई आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के पहला दिन स्वास्तिक वाला उपाय जरूर करें। नमस्कार सभी भक्तजनों का, जैसा कि आप सभी जानते हैं आने वाले 6 जुलाई से गुप्त नवरात्र प्रारंभ होने जा रहा है। गुप्त नवरात्र के 9 दिनों का अपना ही अलग महत्व है और आपके पास इन 9 दिनों में सही समय है अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति करने का। अगर आपके जीवन में भी गरीबी छाई है, हमेशा जीवन बहुत दुख और दर्द से भरा रहता है, काफी सारे उपायों को करने के बाद भी आपकी मनोकामनाएं पूरी ही नहीं हो रहा है, तो दोस्तों यही वो समय है। अगर आपने गुरुजी बताया हुआ 5 स्वास्तिक का ये उपाय 6 जुलाई आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के पहला दिन कर लिया तो यकीन मानिए आपकी सारी मनोकामनाएं हाथों हाथ पूरी होगी। आपने इससे पहले भी आप अपने घर में पूजा पाठ के दौरान स्वास्तिक के निशान जरूर बनाए होंगे, लेकिन बहुत से लोगों को ये बात पता नहीं होगा कि स्वास्तिक का निशान अगर किसी खास दिन कुछ खास जगहों पर बनाएं तो आपके जीवन में मौजूद हर परेशानी दूर हो जाती है। वो करोड़ों में नहीं अरबों में खेलने लगता है। चलिए बिना समय गवाए जान लेते हैं उस गुप्त उपाय के बारे में आगे इस वीडियो में। गुरुजी कहते हैं कि जो लोग दुकानदारी या कोई बड़ा व्यापार करते हैं उन्हें अपने बही खातों को शुरू करने से पहले हल्दी कुमकुम से पवित्र स्वास्तिक बनाकर नित्य उसकी पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से आपके कामकाज में लगातार आपको बड़ा लाभ होगा, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म शास्त्रों में प्राचीन काल से ही स्वास्तिक सुख, शांति, समृद्धि और संपन्नता का प्रतीक माना गया है। किसी भी धार्मिक या मांगलिक अनुष्ठान करने से पहले स्वास्तिक बनाया जाता है। दोस्तों, आपके घर में अगर हमेशा पैसों की कमी रहती है, मां लक्ष्मी आपसे मानो रूठ सी गई होना तो तो चिंता की बात नहीं। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन फिर से होने लगे तो आप लाल चंदन की लकड़ी को घिसकर उसके पाउडर में थोड़ा सा गंगाजल मिलाकर बना लें और गुप्त नवरात्र के पहले दिन दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर के दोनों पल्लों में एक एक स्वास्तिक दें और फिर ऊपर आपको थोड़े से चावल चिपका दें। फिर मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए अपने घर की दुकान की और जहां भी पैसों को रखते हैं वह उसी लाल चंदन से एक स्वास्तिक बना दें। इस उपाय को करने से घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं रहती, घर में मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। इसके अलावा आप साबुत हल्दी की एक गांठ लें और उसे किसी पत्थर पर घिसकर पेस्ट बनाकर उससे आप अपने घर के मंदिर में एक स्वास्तिक बनाएं और एक शुद्ध देसी घी का दीपक जला दें। उसके बाद सांसे मुख्य काम मां लक्ष्मी की तस्वीर के सामने बैठकर मां ओम श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। यकीन मनाइए, इस उपाय को करने के बाद आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। शास्त्रों के अनुसार चतुर्मुखी ब्रह्मा जी से स्वास्तिक का संबंध जोड़कर बताया गया है और स्वास्तिक की चार भुजाएं चारों वेद का प्रतिनिधित्व करती हैं। कुछ विद्वान शास्त्रों के अनुसार स्वास्तिक की चार भुजाओं को श्री हरि विष्णु के चार हाथ मानते हैं। उनके अनुसार विष्णु भगवान स्वास्तिक आकृति में चार भुजाओं से चारों दिशाओं का पालन करते हैं तथा स्वास्तिक के मध्य के बिंदु को विष्णु भगवान का नाभि कमल ब्रह्मा का स्थान माना गया है। स्वास्तिक को एक प्रमुख पवित्र मांगलिक चिन्ह के अतिरिक्त वेदों, देवी शिव शक्ति, गणपति, विष्णु एवं श्री के प्रतीक रूप में मान्यता प्राप्त है। इसलिए अगर आपके घर में बहुत ज्यादा गरीबी छाई है, घर में हमेशा क्लेश रहता है, धन की कमी की वजह से परिवार के सदस्य आपस में रोज रोज लड़ाई झगड़ा करते हैं, लाख प्रयास के बाद भी, लाख पूजा पाठ करने के बाद भी मां लक्ष्मी आपके घर में वास नहीं करती हैं, तो आप बताए गए स्वास्तिक के उपाय अगर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ सही जानकारी के साथ करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में पॉजिटिव चेंज आने लगेगा। मां लक्ष्मी आपके घर में आगमन करेंगी और आपके ऊपर कृपा बरसाएंगी। हल्दी या फिर सिंदूर से स्वास्तिक बनाना बेहद शुभ माना जाता है, लेकिन स्वास्तिक बनाते समय दिशा का ध्यान रखना भी बेहद जरूरी है। इसलिए स्वास्तिक जब भी बनाए तो आप अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा का ध्यान रखकर बनाएं। उसके अलावा आप स्वास्तिक का चिन्ह पूजा घर में बनाएं। ऐसा करने से आपको वास्तु दोष से संबंधित समस्याओं से भी छुटकारा मिलेगा। आप अगर अपनी मनोकामनाओं को पूरा करना चाहते हैं तो स्वास्तिक का ये उपाय करें। अपने देवस्थान पर स्वास्तिक बनाएं और उसके ऊपर शुद्ध घी का दीपक जलाकर रख दें। इसका चमत्कारी असर होगा और आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। साथ ही आप अगर अपने बिजनेस, नौकरी या किसी भी कार्य में कामयाबी पाना चाहते हैं तो इसके लिए आप किसी भी गुरुवार को अपने घर के ईशान कोण को गंगाजल से शुद्ध कर लें और वहां सूखी हल्दी से स्वास्तिक बनाएं और उसकी पंचोपचार पूजा करें। इसके बाद वहां आधा तोला गुड़ का भोग लगाएं। ऐसा आप लगातार 7 गुरुवार करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। वहीं आप अपनी वर्कप्लेस पर उत्तर दिशा में हल्दी का स्वास्तिक बनाएं तो बहुत ही शुभ होता है। अपने घर में या अपने व्यापार या किसी भी कार्य क्षेत्र में आप अगर स्वास्तिक के ये उपाय पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में चल रही धन संबंधित तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। 6 जुलाई आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के पहला दिन स्वास्तिक वाला उपाय जरूर करें। नमस्कार सभी भक्तजनों का, जैसा कि आप सभी जानते हैं आने वाले 6 जुलाई से गुप्त नवरात्र प्रारंभ होने जा रहा है। गुप्त नवरात्र के 9 दिनों का अपना ही अलग महत्व है और आपके पास इन 9 दिनों में सही समय है अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति करने का। अगर आपके जीवन में भी गरीबी छाई है, हमेशा जीवन बहुत दुख और दर्द से भरा रहता है, काफी सारे उपायों को करने के बाद भी आपकी मनोकामनाएं पूरी ही नहीं हो रहा है, तो दोस्तों यही वो समय है। अगर आपने गुरुजी बताया हुआ 5 स्वास्तिक का ये उपाय 6 जुलाई आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के पहला दिन कर लिया तो यकीन मानिए आपकी सारी मनोकामनाएं हाथों हाथ पूरी होगी। आपने इससे पहले भी आप अपने घर में पूजा पाठ के दौरान स्वास्तिक के निशान जरूर बनाए होंगे, लेकिन बहुत से लोगों को ये बात पता नहीं होगा कि स्वास्तिक का निशान अगर किसी खास दिन कुछ खास जगहों पर बनाएं तो आपके जीवन में मौजूद हर परेशानी दूर हो जाती है। वो करोड़ों में नहीं अरबों में खेलने लगता है। चलिए बिना समय गवाए जान लेते हैं उस गुप्त उपाय के बारे में आगे इस वीडियो में। गुरुजी कहते हैं कि जो लोग दुकानदारी या कोई बड़ा व्यापार करते हैं उन्हें अपने बही खातों को शुरू करने से पहले हल्दी कुमकुम से पवित्र स्वास्तिक बनाकर नित्य उसकी पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से आपके कामकाज में लगातार आपको बड़ा लाभ होगा, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म शास्त्रों में प्राचीन काल से ही स्वास्तिक सुख, शांति, समृद्धि और संपन्नता का प्रतीक माना गया है। किसी भी धार्मिक या मांगलिक अनुष्ठान करने से पहले स्वास्तिक बनाया जाता है। दोस्तों, आपके घर में अगर हमेशा पैसों की कमी रहती है, मां लक्ष्मी आपसे मानो रूठ सी गई होना तो तो चिंता की बात नहीं। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन फिर से होने लगे तो आप लाल चंदन की लकड़ी को घिसकर उसके पाउडर में थोड़ा सा गंगाजल मिलाकर बना लें और गुप्त नवरात्र के पहले दिन दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर के दोनों पल्लों में एक एक स्वास्तिक दें और फिर ऊपर आपको थोड़े से चावल चिपका दें। फिर मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए अपने घर की दुकान की और जहां भी पैसों को रखते हैं वह उसी लाल चंदन से एक स्वास्तिक बना दें। इस उपाय को करने से घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं रहती, घर में मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। इसके अलावा आप साबुत हल्दी की एक गांठ लें और उसे किसी पत्थर पर घिसकर पेस्ट बनाकर उससे आप अपने घर के मंदिर में एक स्वास्तिक बनाएं और एक शुद्ध देसी घी का दीपक जला दें। उसके बाद सांसे मुख्य काम मां लक्ष्मी की तस्वीर के सामने बैठकर मां ओम श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। यकीन मनाइए इस उपाय को करने के बाद आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। शास्त्रों के अनुसार चतुर्मुखी ब्रह्मा जी से स्वास्तिक का संबंध जोड़कर बताया गया है और स्वास्तिक की चार भुजाएं चारों वेद का प्रतिनिधित्व करती हैं। कुछ विद्वान शास्त्रों के अनुसार स्वास्तिक की चार भुजाओं को श्री हरि विष्णु के चार हाथ मानते हैं। उनके अनुसार विष्णु भगवान स्वास्तिक आकृति में चार भुजाओं से चारों दिशाओं का पालन करते हैं तथा स्वास्तिक के मध्य के बिंदु को विष्णु भगवान का नाभि कमल ब्रह्मा का स्थान माना गया है। स्वास्तिक को एक प्रमुख पवित्र मांगलिक चिन्ह के अतिरिक्त वेदों देवी शिव शक्ति, गणपति विष्णु एवं श्री के प्रतीक रूप में मान्यता प्राप्त है। इसलिए अगर आपके घर में बहुत ज्यादा गरीबी छाई है, घर में हमेशा क्लेश रहता है, धन की कमी की वजह से परिवार के सदस्य आपस में रोज रोज लड़ाई झगड़ा करते हैं, लाख प्रयास के बाद भी, लाख पूजा पाठ करने के बाद भी मां लक्ष्मी आपके घर में वास नहीं करती हैं, तो आप बताए गए स्वास्तिक के उपाय अगर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ सही जानकारी के साथ करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में पॉजिटिव चेंज आने लगेगा। मां लक्ष्मी आपके घर में आगमन करेंगी और आपके ऊपर कृपा बरसाएंगी। हल्दी या फिर सिंदूर से स्वास्तिक बनाना बेहद शुभ माना जाता है, लेकिन स्वास्तिक बनाते समय दिशा का ध्यान रखना भी बेहद जरूरी है। इसलिए स्वास्तिक जब भी बनाए तो आप अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा का ध्यान रखकर बनाएं। उसके अलावा आप स्वास्तिक का चिन्ह पूजा घर में बनाएं। ऐसा करने से आपको वास्तु दोष से संबंधित समस्याओं से भी छुटकारा मिलेगा। आप अगर अपनी मनोकामनाओं को पूरा करना चाहते हैं तो स्वास्तिक का ये उपाय करें। अपने देवस्थान पर स्वास्तिक बनाएं और उसके ऊपर शुद्ध घी का दीपक जलाकर रख दें। इसका चमत्कारी असर होगा और आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। साथ ही आप अगर अपने बिजनेस, नौकरी या किसी भी कार्य में कामयाबी पाना चाहते हैं तो इसके लिए आप किसी भी गुरुवार को अपने घर के ईशान कोण को गंगाजल से शुद्ध कर लें और वहां सूखी हल्दी से स्वास्तिक बनाएं और उसकी पंचोपचार पूजा करें। इसके बाद वहां आधा तोला गुड़ का भोग लगाएं। ऐसा आप लगातार 7 गुरुवार करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। वहीं आप अपनी वर्कप्लेस पर उत्तर दिशा में हल्दी का स्वास्तिक बनाएं तो बहुत ही शुभ होता है। अपने घर में या अपने व्यापार या किसी भी कार्य क्षेत्र में आप अगर स्वास्तिक के ये उपाय पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में चल रही धन संबंधित तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी।